Hello friends, welcome to the try for tyros. This is Gourav pandey. आज का हमारा यह video forty second constitutional amendment या बयालीसवां संविधान संशोधन सन 1976 पर आधारित है, जो कि आने वाले सभी Oneday examinations के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो अगर आप किसी भी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है आपके आने वाले एग्ज़ाम में इस टॉपिक से कोई ना कोई प्रश्न अवश्य मिल जाए। और कोशिश करिए कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करिए, ताकि उनकी भी कुछ ना कुछ मदद हो सके। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यह जान लेना ज़रूरी है कि संविधान क्या है। किसी देश का मौलिक कानून जो सरकार के विभिन्न भागों की रूपरेखा और मुख्य कार्य का निर्धारण करता है, उसे संविधान कहते हैं। हम कह सकते हैं कि किसी देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए कुछ मौलिक कानून बनाए गए हैं और जब इन मौलिक कानूनों को संगठित रूप प्रदान कर दिया जाता है तो उसे संविधान कहते हैं। इसी प्रकार भारत को सुचारू रूप से चलाने के लिए जो बनाए गए मौलिक कानून हैं, जब उन्हें एक जगह संगठित करके एक मौलिक रूप प्रदान कर दिया गया तो उसे भारत का सर्वोच्च विधान या संविधान कहते हैं। संविधान सभा द्वारा छब्बीस नवंबर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान पारित हुआ और 26 जनवरी सन 1950 को पूरे भारत में भारतीय संविधान को लागू कर दिया गया। पूरे विश्व का सबसे विस्तृत संविधान भारतीय संविधान एक लिखित संविधान है। भारतीय संविधान लचीलापन एवं कठोरता का एक सुंदर मिश्रण है तथा यह अपने अंदर संघात्मकता एवं एकात्मकता का को समेटे हुए है। भारतीय संविधान में केंद्र व राज्य के मध्य शक्ति का स्पष्ट विभाजन किया गया है और भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को लोकतांत्रिक गणराज्य बताया गया है। जीवित रहने के लिए एक संविधान को विकसित होना चाहिए। यदि संविधान के विकास में आने वाली बाधाओं को दूर नहीं किया गया तो संविधान को एक तरह से क्षोभ का सामना करना पड़ सकता है। सामाजिक आर्थिक क्रांति के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए उत्पन्न हुई कठिनाइयों को दूर करने के लिए संविधान में संशोधन किया जाता है, जो गरीबी, अज्ञानता एवं अवसर की असमानता को समाप्त करने में मदद करता है। संविधान संशोधन करने का प्रस्ताव इसलिए है ताकि समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्र की अखंडता के उच्च आदर्शों को स्पष्ट रूप से समझा जा सके। भारतीय संविधान की अहम विशेषता यह है कि इसमें कठोरता एवं लचीलापन दोनों का समावेश है। इसका अर्थ यह हुआ कि संविधान में परिस्थितियों एवं आवश्यकता अनुसार इसमें परिवर्तन करने की व्यवस्था दी गई है। भारतीय संविधान में कहा गया है कि यह कहा गया मतलब भारतीय संविधान की एक सबसे अहम विशेषता है कि यह कठोरता और लचीलापन दोनों को समाहित किए हुए है। तो कठोरता का मतलब यह हुआ कि भारतीय संविधान के जो नियम बनाए गए हैं, जो कानून हैं, उन्हें इतने आसानी से परिवर्तन परिवर्तित नहीं किया जा सकता। लेकिन लचीलेपन का मतलब यह हुआ कि अगर ऐसी कोई परिस्थिति आती है या ऐसी कोई आवश्यकता होती है कि जिससे किसी को कोई समस्या हो रही है, भारतीय नागरिकों को कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो भारतीय संविधान में संशोधन करके उस कानून में कुछ संशोधन किया जा सकता है।
भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया इतनी कठिन भी नहीं है और इतनी आसान भी नहीं है। हम कह सकते हैं कि जैसे ब्रिटेन में क्या है कि वहाँ पे संविधान संशोधन करना काफ़ी आसान है, मतलब वहाँ पे आसानी से हो जाता है, लेकिन अमेरिका में वहीं संशोधन करने की प्रक्रिया काफ़ी टफ है, कठिन है। लेकिन भारतीय संविधान में ना तो ज़्यादा कठिन है और ना ही ज़्यादा आसान है। संविधान संशोधन का प्रावधान। भारतीय संविधान के भाग बीस में, भाग बीस के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में भारत, भारतीय संविधान संशोधन का प्रावधान है और भारतीय संविधान संशोधन की जो शक्ति है वह संसद को प्राप्त है। इस अनुच्छेद के प्रावधान, इस अनुच्छेद में प्रावधान है कि संसद अपनी शक्ति का प्रयोग करते हुए संविधान के किसी भी उपबंध में संशोधन कर सकता है। अगर संसद, सांसद को लगता है, संसद को लगता है कि संविधान के इस भाग में या इस अनुच्छेद में कुछ ऐसी समस्या है जिससे लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, तो वह संविधान के उस भाग में कुछ संशोधन कर सकता है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया। संसद के किसी भी सदन में विधेयक पेश कर सकते हैं। अगर ऐसा लग रहा है कि भारतीय संविधान में कुछ संशोधन करने की ज़रूरत है तो इस संविधान संशोधन विधेयक जो है वह भारतीय संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, चाहे वह लोकसभा हो चाहे वह राज्यसभा हो। किसी भी मंत्री या फिर किसी भी सांसद द्वारा। अब अगर इसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि कोई फिक्स या कोई कोई फिक्स मंत्री है, कोई अध्यक्ष है वही ऐसा करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मतलब कोई भी अगर मंत्री चाहे या कोई भी सांसद चाहे कि उसे संविधान संशोधन के इस पार्ट में कोई संशोधन करना है या करवाना है, तो वह एक विधेयक को संसद के किसी भी सदन में पेश कर सकता है। बशर्ते यह है कि दोनों सदनों से विशेष बहुमत प्राप्त होना चाहिए। मतलब अगर संविधान संशोधन का कोई विधेयक है जो संसद में पेश किया गया है तो उसे दोनों सदनों से विशेष बहुमत प्राप्त होना चाहिए। विशेष बहुमत का मतलब हुआ कि उस संसद, उस सदन में जितनी कुल वहाँ के संख्या है उसका दो तिहाई बहुमत उसे प्राप्त होना चाहिए। मतलब दो तिहाई लोगों द्वारा जितनी संख्या है उसका, उसके दो तिहाई लोगों के द्वारा उस संविधान संशोधन विधेयक को स्वीकार किया जाए, मतलब उसे वहाँ से पारित कर दिया जाए। और दोनों सदनों से अलग अलग पारित होना अनिवार्य है। जैसे पहली बार अगर लोकसभा लोकसभा में संविधान संशोधन विधेयक मतलब पेश किया गया है तो वहाँ के द्वारा भी, वहाँ की जो संख्या है उसके द्वारा संविधान संशोधन विधेयक पारित हो और उसके बाद जब उसे राज्यसभा में पेश किया जाए तो वहाँ पर भी वहाँ की पूरी संख्या के द्वारा जो संविधान संशोधन विधेयक है उसे पारित किया जाना अनिवार्य होता है। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि वह मतलब जैसे मान लीजिए राज्यसभा में गया और वहाँ के जो, वहाँ की जो संख्या है अगर उसमें मतभेद हुआ कि नहीं या जो संविधान संशोधन विधेयक आया या सही नहीं है और उसने मतलब वहाँ की जो लोकसभा है, राज्यसभा है, उसमें वह संविधान संशोधन पारित नहीं हुआ तो भारतीय संविधान संशोधन मतलब जो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है, उसमें ऐसा कुछ भी प्रावधान नहीं है कि ज्वाइंट सिटिंग या संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं की गई है। यदि विधेयक संविधान की संघीय व्यवस्था के संशोधन के मुद्दे पर हो मतलब कि मान लीजिए कोई संघीय व्यवस्था है जिसमें कुछ संशोधन करना है और उस मुद्दे पर कोई संविधान संशोधन विधेयक सदन में पारित किया गया है तो इसे 50 परसेंट राज्यों के विधानमंडल से भी सामान्य बहुमत पारित मतलब सामान्य बहुमत मिलना चाहिए। मतलब कि अगर कोई राज्य विधानमंडल है तो वहाँ के, वहाँ की जो संख्या है उसके 50 परसेंट लोगों के द्वारा उसे सहमति प्राप्त होनी चाहिए। इसके बाद जब संविधान संशोधन विधेयक लोकसभा और राज्यसभा से पारित हो जाता है तो उसे फिर राष्ट्रपति की सहमति चाहिए होती है मतलब फिर विधेयक को राष्ट्रपति के सामने पेश किया जाता है। और राष्ट्रपति यहाँ पे एक प्रकार से बाध्य होता है अपनी सहमति प्रदान करने के लिए। अगर उसे उसके, अगर उसके पास कोई विधेयक गया है तो राष्ट्रपति इस चीज़ के लिए बाध्य है कि वह अपनी वहाँ पर मतलब सिग्नेचर करे, उसे साइन करे। क्योंकि संविधान संशोधन के मामले में राष्ट्रपति अपनी किसी भी पावर का कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता है। वह न तो वीटो पावर का इस्तेमाल कर सकता है और ना ही इसे पुनर्विचार के लिए दोबारा किसी भी सदन में भेज सकता है, भेज सकता है। राष्ट्रपति यहाँ पर स्वीकृति देने के लिए पूरी तरह से बाध्य होता है। भारतीय संविधान संशोधन। आज तक भारतीय संविधान में जितने भी संशोधन हुए हैं, उन सभी संशोधनों में जो बयालीसवां संविधान संशोधन है यह सबसे विस्तृत है और इसकी इसी विशालता के कारण इसे लघु संविधान की संज्ञा दी जाती है। क्योंकि भारतीय संविधान, जो भारतीय संविधान संशोधन, जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ है उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसका भारतीय संविधान में एक अहम स्थान है। इस इस संशोधन के प्रावधान इतने व्यापक और महत्वपूर्ण थे कि इन्हें मिनी, इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन या लघु संविधान की संज्ञा दी गई। इस संशोधन अधिनियम ने स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों को लागू करने की आधारशिला रखी। मतलब कि इस संविधान संशोधन में जितने भी संशोधन हुए हैं, उन सब की आधारशिला जो है वह कहीं ना कहीं स्वर्ण सिंह समिति पर आधारित है। मतलब स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा जितने भी प्रावधान दिए गए, उन सभी में को इसमें संशोधित करके प्रस्तुत किया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन में कुल उनसठ संशोधन किए गए हैं। तो आइए देखते हैं कि बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत भारतीय संविधान में क्या-क्या संशोधन किए गए हैं। पहला है, राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया। मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि राष्ट्रपति अब कैबिनेट की मतलब कैबिनेट अगर कोई सलाह राष्ट्रपति को दे रहा है तो राष्ट्रपति को उस सलाह को ले, राष्ट्रपति मतलब उस सलाह को मानने के लिए क्या है, पूरी तरह से बाध्य है। दूसरा संशोधन हुआ भारत, भारतीय संविधान के भाग चार भारतीय संविधान में भाग चार का जोड़ा गया, जिसमें अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत दस मूल कर्तव्यों को बताया गया। मतलब भारतीय जो नागरिक हैं उनके कुछ मूल कर्तव्य बताए गए और उसे भारतीय संविधान के भाग चार का के अनुच्छेद ए में या अनुच्छेद का के अंतर्गत लिखा लिखा गया। इसके अंतर्गत और तीसरा संशोधन है भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता। इसके अलावा भारतीय संविधान संशोधन सन सन उन्नीस सौ छिहत्तर मतलब बयालीसवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ छिहत्तर हुआ, उसके अंतर्गत जो चौथा संशोधन हुआ उसमें लोकसभा और विधानसभा के कार्यकाल पर बात की गई और लोकसभा और विधानसभा का जो कार्यकाल था उसे पाँच वर्ष से बढ़ाकर छः वर्ष कर दिया, छः वर्ष कर दिया गया और जिसे चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया गया, बाद में इसे रद्द कर दिया गया। अगले संविधान संशोधन में संवैधानिक संशोधन न्यायिक जांच से बाहर, इसमें यह कहा गया कि मतलब अगर कोई भी संविधान संशोधन किया जा रहा है तो वह क्या होगा, न्यायिक जांच से बाहर होगा। अगले पार्ट में लोकसभा सीटों व राज्यसभा सीटों का निश्चय किया गया। उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर 2001 तक लोकसभा व राज्यसभा के विधानसभा की सीटों को निश्चित कर दिया गया कि यहाँ पर इसकी सीटें क्या रहेंगी, फिक्स रहेंगी। इसके आगे इस संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ मतलब बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के में जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उसकी मूल सूची में चार नए तत्व को जोड़ा गया, जिसमें पहला है बच्चों के स्वस्थ विकास के लिए अवसरों को सुरक्षित करना। मतलब कि राज्य एक कुछ ऐसी व्यवस्था करेगा या ऐसे प्रावधान करेगा जिससे बच्चों का स्वस्थ विकास हो, हो सके। इसको अनुच्छेद उनतालीस के अंतर्गत बताया गया है। समान न्याय को बढ़ावा देने के लिए और गरीबों को निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए यहाँ पर एक तत्व जोड़ा, मतलब ये तत्व भी अनुच्छेद उनतालीस ए में जोड़ा गया, जिसमें यह कहा गया कि मतलब जो न्याय है उसको समान रूप से सबको मतलब न्याय मिले और जो गरीब हैं उनको अगर कोई कानूनी सहायता चाहिए तो उसे बिल्कुल निःशुल्क प्रदान किया जाए। तीसरा है उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी को सुरक्षित करने के लिए कदम उठाना। मतलब अगर किसी उद्योग का प्रबंधन किया जा रहा है तो उसमें जो श्रमिक हैं उनकी भी भागीदारी को क्या किया जाए, सुनिश्चित किया जाए। इसे आर्टिकल थर्टी फोर्टी थ्री ए में या अनुच्छेद तिरालीस ए में जोड़ा गया। अगले भाग में रक्षा और पर्यावरण को बेहतर बनाने और जंगलों और वन्य जीव की रक्षा करने के लिए अनुच्छेद अड़तालीस ए में बात की गई और कहा गया कि मतलब जो जंगली जीव हैं या जो वन्य जीव हैं उनकी रक्षा करना और जो पर्यावरण है उनकी सुरक्षा करना, मतलब इसकी भी जिम्मेदारी राज्य के ऊपर उसके नीति निर्देशक तत्व के अंदर उनके ऊपर दी गई।
इसके अलावा बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के अंतर्गत राष्ट्र विरोधी कार्य, कार्यकलापों के संबंध में संसद की शक्ति को और बढ़ाने के बारे में बात करता है और मतलब इसमें यह बताया गया कि अगर कोई भी ऐसा काम किया जा रहा है जो राष्ट्र के विरोध में है तो संसद उसके अपोज में कुछ भी मतलब एक्शन ले सकती है। इसके अलावा इस संशोधन के अंतर्गत यह भी कहा गया कि अगर मतलब ऐसा लगता है कि राष्ट्र मतलब ऐसी कोई समस्या है राष्ट्र के ऊपर मतलब जिससे कि क्या हो रहा है कि वहाँ के नागरिकों को कुछ समस्या हो रही है तो भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की भी घोषणा की जा सकती है। मतलब राष्ट्रपति क्या करता है कि भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की भी घोषणा कर सकता है। इस, इसके अलावा राज्य में राष्ट्रपति शासन के कार्यकाल में एक बार में छः माह से एक साल तक बढ़ोतरी। मतलब अगर किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा हुआ है तो वहाँ पर क्या हो सकता है कि एक बार में जो राष्ट्रपति शासन लगा है उसके कार्यकाल को छः माह से एक साल तक के क्या कर मतलब बढ़ाया जा सकता है। छः माह से लेकर एक साल तक संविधान जो राष्ट्रपति शासन है उसके कार्यकाल को बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा अंतर्गत इसके अलावा पाँच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया। राज्य सूची के अंतर्गत वे विषय हैं जिन पर राज्य क्या हुआ कानून बनाती है, लेकिन समवर्ती सूची के अंतर्गत ऐसे कानून हैं, ऐसे विषय हैं जिन पर राज्य और केंद्र दोनों मिलकर क्या करती हैं, कानून बनाती हैं। तो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर का छिहत्तर के अंतर्गत पाँच विषयों को राज्य सूची से निकाल कर समवर्ती सूची में रखा गया और ये विषय हैं शिक्षा, वन वन्य जीव एवं पक्षियों का संरक्षण, नाप तौल और न्याय प्रशासन एवं उच्चतम और उच्च न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों का गठन और संगठन। मतलब कि शिक्षा से संबंधित जो कानून बनाए जाएँगे अब उस वो समवर्ती सूची में है, अब इस पर राज्य और केंद्र दोनों मिलकर कानून बनाएँगे। इसी तरह से वन वन्य जीव और पक्षियों के संरक्षण पर भी राज्य और केंद्र सरकार दोनों मिलकर कानून मतलब बनाएँगी और दोनों मिलकर इनके संरक्षण का पूरा प्रावधान करेंगी। इसके अलावा नाप तौल और न्याय प्रशासन और उच्चतम और उच्च न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों को गठन और इनका गठन और संगठन किया गया, मतलब जो हुआ है इसे भी राज्य सूची से समवर्ती सूची में भी परिवर्तित कर दिया गया। अगला है बयालीसवें संशोधन अधिनियम में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को कुछ मूल अधिकारों पर प्रभावी बनाया गया। मतलब बयालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ है उसमें जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उसको कुछ हिस्सों पर मूल अधिकारों पर अधिक प्रभावी बताया गया कि मतलब यह मूल अधिकारों से भी कहीं ना कहीं ऊपर हैं। जैसे अनुच्छेद चौदह जिसमें समानता का अधिकार है, अनुच्छेद उन्नीस इसमें स्वतंत्रता का अधिकार है और अनुच्छेद इकतीस जिसमें न्यायिक समीक्षा की बात की गई है। न्यायिक समीक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें न्यायालय राज्य और सार्वजनिक निकाय के कार्यकारी शक्ति के दुरुपयोग के खिलाफ उपाय प्रदान करते हैं।
लेकिन उच्चतम न्यायालय द्वारा जो मिनर्वा मिनर्वा मिल्स मामला था, उसमें 1980 में इन जितने भी ये प्रावधान जितने भी राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, जिनको मूल अधिकारी पर, मूल अधिकार पर प्रभावी बताया गया है, इन्हें क्या किया गया? अवैध घोषित कर दिया गया। इसके अलावा अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 19 द्वारा स्थापित मूल अधिकारों को अनुच्छेद उनतालीस खा और गा में बताए गए नीति निर्देशक तत्व के अधीनस्थ माना गया। इसका अर्थ यह हुआ कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी बनाने के लिए राज्य मूल अधिकारों से समझौता कर सकता है। मतलब जो यहाँ पे मिनर्वा मामला था, मिनर्वा मिल्स मामला था उच्च न्यायालय और मिनर्वा मिल्स के बीच में 1980 में हुआ था, इसमें जो भी प्रावधान ऊपर दिए गए उनको असंवैधानिक और अवैध घोषित कर दिया गया। लेकिन उसके बावजूद भी जो आर्टिकल 14 है और आर्टिकल 19 है, इसमें जो स्थापित किए गए मूल अधिकार हैं उनको अनुच्छेद अनुच्छेद उनतालीस खा और गा में बताए गए नीति निर्देशक तत्वों के अधीनस्थ माना गया, मतलब कि उसके अंतर्गत है। और इसमें इसका मतलब यह हुआ कि कुछ मामलों में जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं वह मूल अधिकारों से समझौता कर सकते हैं, मतलब कि आपस में मिलकर दोनों मतलब क्या कह सकते हैं कि इसको राज्य मतलब नीति के नीति मतलब राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनको अधिक प्रभावी बनाने के लिए राज्य जो मूल अधिकार बनाए गए हैं उनसे कुछ ना कुछ समझौता कर सकता है, लेकिन वो ऐसे प्रावधान बनाए जिससे कि जो उस राज्य के नागरिक हैं उनका कहीं ना कहीं उनका भला हो, उनकी अच्छाई के लिए वह कुछ भी थोड़ा बहुत मूल अधिकारों से समझौता कर सकते हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन में कई प्रावधानों को 1978 में जनता पार्टी की सरकार ने चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा निरस्त कर दिया गया। जैसे कि अभी लोकसभा और विधानसभा का जो कार्यकाल था, जिसे हम जिसे बताया था कि वो पाँच साल से लेकर पाँच साल से छः साल उसे कर दिया गया था उनके कार्यकाल को, उसे भी चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा निरस्त कर दिया गया और लोकसभा और विधानसभा का जो कार्यकाल था उसे फिर से पाँच वर्ष कर दिया गया। तो आज के इस वीडियो में मैंने बयालीसवें संविधान संशोधन के बारे में पढ़ा और मैंने प्रयास किया है कि आपको अच्छे से समझाया है, लेकिन अगर आपको नहीं समझ में आता तो आप वीडियो को एक बार दो बार और देखें, और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। हाँ, एक बार रिवीजन कर लेते हैं मैंने क्या पढ़ा इस वीडियो में। मैंने बताया कि भारतीय संविधान संशोधन है उसका प्रावधान भारतीय संविधान के भाग 20 के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किया गया है और जो संविधान संशोधन की शक्ति है वो संसद को प्रदान की गई है। मतलब संसद को अगर ये लगता है कि भारतीय संविधान के किसी भाग में कोई संशोधन करना है तो वह अपनी शक्ति का प्रयोग करके संशोधन कर सकती है। इसके अलावा संविधान संशोधन की प्रक्रिया में मैंने बताया कि संविधान संशोधन जो विधेयक है वह संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है और या किसी भी मंत्री या किसी भी सांसद के द्वारा सदन में पेश किया जा सकता है, बशर्ते इसे संविधान के दोनों सदनों से एक विशेष बहुमत प्राप्त होना चाहिए। विशेष बहुमत का मतलब हुआ कि उस सदन के जितनी भी वहाँ की जनसंख्या मतलब जितनी भी वहाँ की संख्या है उसके दो तिहाई बहुमत इस विधेयक को मिलने चाहिए।
और इसे दोनों सदनों से अलग अलग पारित होना चाहिए। इसके बाद जो विधेयक है उसे राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है और राष्ट्रपति इस चीज़ के लिए बाध्य है कि वह उसको सहमति प्रदान करे। मतलब वह वहाँ पर अपनी, राष्ट्रपति यहाँ पर अपनी किसी शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता और ना ही इसे वह दोबारा सदन के पास भेज सकता है कि इस पर वह पुनः विचार करें। बस बस मतलब कि राष्ट्रपति पूरी तरह से बाध्य है कि वह इस पर अपनी सहमति प्रदान करे। इसके आगे बयालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ, वह उसका एक अहम स्थान है हमारे संविधान में, हमारे राजनीतिक, हमारा मतलब उसका संविधान में क्या है, एक बहुत अहम स्थान है और यह इतना बड़ा संविधान संशोधन था कि इसे लघु संविधान या मिनी कॉन्स्टिट्यूशन की संज्ञा दी जाती है। और इस संविधान संशोधन के अंतर्गत स्वर्ण समिति, स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा जितने भी प्रावधान किए गए थे, उन सभी को क्या किया गया, इस संविधान संशोधन में समाहित किया गया और वह सारे परिवर्तन किए गए। जैसे राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया, भारतीय संविधान के भाग चार का में अनुच्छेद इक्यावन का जोड़ा गया और उसमें दस मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। बाद में छियासीवें संविधान संशोधन सन 2002 के द्वारा भारतीय संविधान के भाग चार का के अनुच्छेद इक्यावन का में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, मूल कर्तव्य जोड़ा गया, जिसमें बताया गया कि छः से चौदह वर्ष के जितने भी बच्चे हैं उन्हें निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना, मतलब ये उनका एक मूल कर्तव्य है। और इस, और इसके अलावा प्रस्तावना में तीन शब्द समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता को जोड़ा गया। इसके अलावा लोकसभा और विधानसभा के कार्यकाल को पाँच से छः वर्ष कर दिया गया था, जिसे बाद में चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा फिर से छः वर्ष से पाँच वर्ष कर दिया गया। इसके अलावा संवैधानिक संशोधन न्यायिक जाँच से बाहर, मतलब अगर कोई भी संविधान में संशोधन किया जा रहा है तो उस पर कोई न्यायिक विचार नहीं आएगा, मतलब उस पर कोई न्याय की विचार से लेकर कोई ऐसी बात नहीं की जाएगी, मतलब इससे उसको बाहर रखा गया है। इसके अलावा लोकसभा सीटों और राज्य विधानसभा सीटों को उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर 2001 तक फिक्स कर दिया गया कि उसकी सीटें इतनी ही रहेंगी। इसके अलावा भारतीय भारतीय संविधान के जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनमें चार मूल तत्व जोड़े गए बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, जिसमें बच्चों के स्वास्थ्य विकास के लिए अवसरों को सुरक्षित करना अनुच्छेद उनतालीस में, सामान्य न्याय को बढ़ावा देना मतलब गरीबों को निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करना, उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी को सुनिश्चित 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 करना इसमें और वन्य जीवों की रक्षा और पर्यावरण की सुरक्षा के बारे में भी प्रावधान किया गया। और इसके अलावा राष्ट्र विरोधी कार्य कलापों के संबंध में संसद को शक्ति दी गई, मतलब ये संसद के पास एक पावर आई कि अगर ऐसा कोई भी काम हो रहा है जो राष्ट्र के विरोध में है तो उस पर वह कोई ना कोई एक्शन ले सकता है। भारत के किसी एक भाग में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा, मतलब अगर किसी भाग में ऐसा लग रहा है कि वहाँ से उस भारत के उस भाग में अशांति है या कोई वहाँ पे समस्या है तो वहाँ पर राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति कर सकता है। और इस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति जो शासन लगता है किसी राज्य में, उसके कार्यकाल को छः माह से बढ़ाकर एक साल तक करने का भी प्रावधान किया गया।
इसके अलावा पाँच ऐसे विषय जिनको राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया, वह शिक्षा, वन, वन्य जीव एवं पक्षियों का संरक्षण, नाप तौल और न्याय प्रशासन और उच्चतम और उच्च न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों और गठनों, गठन और संगठन मतलब इन, इस सारे विषय, इन सारे विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में परिवर्तित कर दिया गया। इसके अलावा बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को कुछ मतलब कुछ अनुच्छेदों में ऐसा बताया गया कि वह मूल अधिकारों पर प्रभावी हैं, लेकिन इन्हें उच्चतम न्यायालय और जो मिनर्वा मिल्स के बीच में जो मामला था उन्नीस सौ अस्सी वाला, उसके द्वारा इसे असंवैधानिक बताया गया। लेकिन फिर भी कुछ अनुच्छेद जैसे अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद उन्नीस हैं, इसमें जो मूल अधिकार स्थापित हुए हैं उनको अनुच्छेद उनतालीस खा और गा में बताए गए नीति निर्देशक तत्वों के अधीनस्थ माना गया। और इसमें बताया गया कि अगर राज्य चाहे तो वह कुछ मामलों में मूल अधिकारों से समझौता कर सकता है नीति निर्देशक तत्वों को अधिक प्रभावी बनाने के लिए। मतलब कि अगर राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं, अगर उनसे मतलब कि जो उस राज्य के नागरिक हैं उन्हें कोई फ़ायदा हो रहा है या उन्हें कुछ अच्छा हो रहा है उनके लिए, तो वह मूल अधिकारों से कहीं ना कुछ समझौता कर सकते हैं और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को कुछ मामलों में ऊपर रख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।